इस वीडियो में दी गई जानकारी ओनली फॉर एजुकेशनल पर्पस है। ये नोटबुक और विकिपीडिया से ली गई है। कृपया कुछ भी मेडिसिन और ट्रीटमेंट लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। कुछ मेडिसिन और ट्रीटमेंट ना लीजिए, ये जानलेवा भी हो सकता है। Thanks by team MT.
नमस्कार दोस्तों, welcome friends, M T Meditube में फिर एक बार आप सबका स्वागत है। आज रिव्यू करने वाले हैं Polybion A injection के बारे में। आज जानेंगे इसके अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या है, जो कंटेंट सॉल्ट मिला गया है उसके काम क्या है, इसके एमआरपी कितना हो सकता है, यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस कितना हो सकता है, इसके यूज करने के सही तरीका क्या है, कौन सा बीमारी को ठीक करने के लिए यूजेस लिया जाता है, कौन सा कंडीशन में इसको डॉक्टर द्वारा सबसे यूजेस दिया जाता है, इसके डोज क्या रह सकता है, यूज़ करने के बाद साइड इफेक्ट हो सकता है कि नहीं हो सकता है, सब कुछ पूरी डिटेल्स में जानेंगे। पूरी वीडियो के साथ बने रहिए, पूरी जानकारी लीजिए, क्योंकि आधा अधूरी जानकारी जान लेवा भी हो सकता है। चलिए one step learn advance medical knowledge की तरफ बढ़े। हालांकि मार्केट में बहुत सारा मल्टीविटामिन का इंजेक्शन मिल जाता है, उसमें मुख्यतः इंजेक्शन जो है लीडर है वो Polybion A injection, जिसको P and G health care limited द्वारा बनाया जाता है। इसके प्राइस हो सकता है, Polybion A injection के प्राइस हो सकता है 25 से लेकर 30 रुपये के बीच में, टू एम एल के पैकेजिंग बहुत ही आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। ये टू एम एल के एम्पुल में ही आते हैं, कांच के एम्पुल होते हैं, आप देख, देख सकते हो कैसे एम्पुल होते हैं। अब जान लेंगे Polybion A injection के अंदर कंटेंट सॉल्ट क्या मौजूद है। पहले तो इसके अंदर कंटेंट सॉल्ट मिला गया है मिथाइल कोबालामिन, जिसको विटामिन B12 कहा जाता है, वो 1000 माइक्रोग्राम यानी 1000 mcg के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। Thiamine, जिसको विटामिन B1 कहा जाता है, वो 100 mg के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। और Pyridoxine, जिसको विटामिन B6 कहा जाता है, वो 100 mg के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। Niacinamide, जिसको विटामिन B3 कहा जाता है, वो 100 mg के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया जाता है। D-panthenol, जिसको विटामिन B5 कहा जाता है, वो 40 mg के यानी 40 mg के स्ट्रेंथ में इसके अंदर मिलाया गया है। इन सभी विटामिन इसके अंदर मिलाया गया है, इसीलिए इसको हम लोग b complex के इंजेक्शन बोल सकते हैं। इसकी यूजेस कैसे लिया जाता है, डॉक्टर द्वारा सबसे ज़्यादा यूजेस क्यों लिया जाता है, किन किन कंडीशन में यूजेस लिया जाता है। ये विटामिन b-complex के स्रोत है, इसीलिए विटामिन b-complex की deficiency होने पर, कमी देखने पर ही डॉक्टर इसके प्रिस्क्राइब करते हैं। जैसे कि मुख में अल्सर होने के कारण से इसको यूजेस लिया जाता है। नर्व प्रॉब्लम हो गया हो, किसी के नर्वस पेन हो रहा हो, हाथ पैर में झंझनाहट महसूस हो रहा हो, सूंड पड़ गए हो, साइटिका बात एक टाइप्स का पेन है, उसमें भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। बहुत ही सेफली यूजेस लिया जाता है एंड बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलता है। जब वीकनेस, थका थकापन महसूस होता हो, तब भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। जब सिरप्स और कैप्सूल से बहुत ज़्यादा फ़ायदा देखा नहीं जा सकता है, तब इंस्टेंट रिजल्ट पाने के लिए डॉक्टर इस इंजेक्शन का यूजेस लेते हैं।
पैल्पिटेशन जब हो रहा हो और वर्टिगो यानी सर चकराना जैसी समस्या जब हो रहा हो तब भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। एनीमिया की शिकायत हो जिन पेशेंट का, उनका एनीमिया की
समस्या से मुक्ति पाने के लिए।
या हेमोग्लोबिन पावर को बढ़ाने के लिए इस विटामिन b-complex injection का बहुत ज़्यादा यूजेस लिया जाता है। डायरिया होने के बाद, डिहाइड्रेशन होने के बाद जो थका थकापन महसूस होता है शरीर में हाइड्रेशन कराने के लिए इस इंजेक्शन के यूजेस लिया जाता है। भूख बिल्कुल भी ख़त्म हो गया हो, एनोरेक्सिया की शिकायत हो किसी को, उसमें भूख बढ़ाने के लिए या नेचुरल सप्लीमेंट देने के लिए इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। दौरे पड़ते हो उन सिचुएशन में भी इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। दौरे पड़ने के बाद जो कमजोरी महसूस होता है उसमें उभारने के लिए, एंटीबायोटिक के चलने के बाद जो नुकसान होता है शरीर में विटामिन्स की कमी देखा जाता है, उसको पूरी करने के लिए इंजेक्शन का सबसे ज़्यादा यूजेस लिया जाता है। किसी व्यक्ति का वेट लॉस हो गया हो, किस कारण से वेट लॉस हो रहा हो वो पता नहीं चलता है। टेस्ट करने के बाद विटामिन की कमी दिख जाने पर डॉक्टर इस इंजेक्शन का सबसे ज़्यादा यूजेस लेते हैं। ये हेल्प करता है प्रॉपर फंक्शन करने के लिए ब्रेन, हार्ट और नर्वस सिस्टम, इन तीनों सिचुएशन को प्रॉपर काम करने के लिए, हेल्थ को बना रहने के लिए इस इंजेक्शन का यूजेस लिया जाता है। ये मुख्यतः यूज मैंने बताया और बहुत सारे यूजेस हो सकता है जो डॉक्टर इनकी एक्सपीरियंस अकॉर्डिंग लेते हैं। इसको यूज करने के बाद साइड इफेक्ट क्या हो सकता है कि नहीं हो सकता है। वैसे तो ये बहुत ही सेफ इंजेक्शन माना गया है, डॉक्टर बहुत ही सेफ तरीके से इसके यूजेस लेते हैं, इसके कुछ साइड इफेक्ट देखा नहीं गया है। फिर भी किसी किसी पेशेंट को, 100 में से 2 पेशेंट को हो सकता है Allergic reaction हो सकता है, Edema हो सकता है यानी स्वेलिंग हो सकता है, पैल्पिटेशन हो सकता है, Dizziness हो सकता है और गैस्ट्रिक इरिटेशन बन सकता है। जब भी इससे अलावा कोई अनडिजायरेबल side effects मिले आप तुरंत ही इंजेक्शन का बंद करके डॉक्टर से मिलिए, जो कि आपको बेहतर ट्रीटमेंट दे सकता है, इंजेक्शन चेंज करके या डोज एडजस्ट करके। दोस्तों इसको डॉक्टर के सुपरविजन में ही लेना पड़ता है, खुद से ना लीजिएगा, डॉक्टर के सलाह से ही हमेशा लीजिएगा। एक नोट मैं बताना चाहता हूँ, इसको लेने के बाद शरीर में से बहुत ज़्यादा बदबू आ सकता है, स्टूल की बदबू आ सकता है और पेशाब थोड़ा सा येलो कलर की हो सकता है, उसमें से बदबू आ सकता है। भी ऐसे ही कोई इफेक्ट देखे आपको, आप बिल्कुल भी घबराए नहीं। ये विटामिन b-complex के टैबलेट भी आप ले सकते हो या सिरप या इंजेक्शन, कुछ भी लेने से ये प्रॉब्लम हो सकता है। ये side effects नहीं है, ये नॉर्मली देखा गया है। इंजेक्शन बंद करने के 1 से 2 दिन के अंदर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। हाउ टू यूज, इसको यूज कैसे किया जाता है, कौन सा रूट में इसको दिया जाता है। ये आईवी इंट्रावेनस तथा आईएम इंट्रामस्कुलर, इन दोनों ही रूट में दिया जा सकता है। जब इंट्रावेनस दिया जाता है तब बहुत ही स्लो पुश किया जाता है इस इंजेक्शन को। इसको आप डायल्यूट करके दे सकते हो N S, R L, D N S तथा डी फाइव, इन सभी में डाइल्यूट करके भी दिया जा सकता है। इसको एन एस तथा डी एन एस में इंजेक्ट करने के बाद येलो कलर की हो जाता है, उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं, इस इंजेक्शन का कलर येलो ही होता है। इसकी कॉन्ट्रा इंडिकेशंस क्या है, किस किस सेफ्टी रूल्स को देखना चाहिए इसको यूज करने से पहले। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर में यूज किया जा सकता है डॉक्टर के सलाह के साथ। जिन लोगों के लीवर और किडनी की प्रॉब्लम हो तब खुद से ना यूज कीजिए, डॉक्टर के सलाह से यूज कीजिए। बिलो सिक्स ईयर यानी सिक्स वर्ष के नीचे जो बच्चे हैं उनमें बिल्कुल भी ना दीजिएगा। सिक्स वर्ष के ऊपर से बच्चों से लाकर बुजुर्ग सभी में सेफली यूजेस किया जाता है। जो लोग इनके कंटेंट से पहले एलर्जिक रह चुका हो उनको बिल्कुल भी दिया नहीं जा सकता। इसके डोज रूल्स क्या है जो कि मैं हर वीडियो बताता हूँ। डोज रोगी का एज तथा रोग का सीवियरिटी देख के निर्धारण होता है। फिर भी जो नॉर्मल रिकमेंडेड डोज है वो एक से दो बार पर डे लगाया जाता है। जब ज़्यादा ज़रूरत हो, प्रॉब्लम ज़्यादा गंभीर हो तो तीन से पाँच दिन पर डे एक इंजेक्शन करके डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और उससे ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो पाँच से लेकर दस दिन भी डॉक्टर द्वारा दिया जा सकता है। एक बार भी करके दिया जा सकता है, दो बार भी करके दिया जा सकता है और डॉक्टर के सलाह से ही यूज किया जा सकता है, खुद से ना यूज कीजिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, इतना ही इन्फॉर्मेशन देना था आप लोगों को polybion A injection के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आगे ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो पर, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।